हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी स्टूडेंट ठीक होंगे। तो मैं विवेक आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार CollegeUpdates में। तो देखिए, काफ़ी दिनों से कई स्टूडेंट का सवाल था कि सर अगर अच्छे नंबर चाहिए एग्ज़ाम में, जो सेकंड सेमेस्टर के जो स्टूडेंट है, चाहे मैं बात करूँ सोल की, चाहे मैं बात करूँ रेगुलर की, चाहे मैं बात करूँ एन सी वेब की, अगर आपको अच्छे नंबर चाहिए, या मैं बात करूँ फुल मार्क्स की, वैसे तो फुल नहीं आते, ठीक है, तो ये बोलने वाली बात है, बट इतना मान लीजिए जैसे पिचहत्तर नंबर का पेपर है, पैंसठ साठ इतने अगर आ जाते हैं तो भी बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो how to write answer, answer कैसे लिखे जिससे अच्छे नंबर मिले, कितनी सीट्स में लिखें, क्योंकि कई स्टूडेंट के मैंने मैसेज देखे, वो पेज भी पूछे थे सर कितने पेज में आंसर लिखे, क्योंकि टाइम आपको तीन घंटे का मिलेगा अभी के अपडेट के अकॉर्डिंग। वो अलग बात है, आने वाले टाइम पर अगर आधा घंटा अगर एक्स्ट्रा देते तो वो सबको ही मिलेगा, बट अभी का जो ऑफिशियल अपडेट वो यही है कि तीन घंटे का आपको टाइम मिलेगा। बट इसी के बीच कई स्टूडेंट का सवाल यही है कि सर कैसे लिखें आंसर जिससे हमें अच्छे नंबर्स, अच्छे मार्क्स मिल सके सेकंड सेमेस्टर के एग्ज़ाम में। तो आज मैं इसी टॉपिक को डिस्कस करने आया हूँ। ऐसे और भी टॉपिक मैं आपसे डिस्कस करूँगा आने वाले टाइम में, एग्ज़ाम से पहले आपको पूरा कंप्लीट करवा दूंगा जो भी आपके मन में डाउट है। तो आज की वीडियो काफ़ी अलग है, थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी क्योंकि मुझे आपको समझाना पड़ेगा, ठीक है। मैं यहाँ कोई प्रैक्टिकल करके नहीं दिखा रहा, मैं सिर्फ यहाँ बोलूँगा, और अगर आप मेरी बातें सुनते हैं ध्यान से, अगर स्किप नहीं करते आगे पीछे, तो आप आराम से समझ जाओगे। स्टार्ट करने से पहले चैनल पे पहली बार आए हैं तो फैमिली से जुड़ जाइए, Telegram ज्वाइन कर लीजिए, और आप सभी का सपोर्ट और प्यार है जो हम अभी भी यूट्यूब पर आपको हेल्प कर पा रहे हैं, ठीक है। तो देखिए how to write answer, तो पहले मैं बात कर लेता हूँ थ्योरी एग्ज़ाम की। जि-, जिनके भी थ्योरी के एग्ज़ाम होते हैं, क्योंकि थ्योरी एग्ज़ाम आपके होंगे, तो जितने भी थ्योरी एग्ज़ाम होते हैं, लिखने वाले जो एग्ज़ाम होते हैं, जिसमें से आठ या दस में से जैसे पाँच या चार क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं, मान लीजिए पॉलिटिकल साइंस है, इकोनॉमिक्स है, आपका बिजनेस लॉ है, और कोऑपरेटिव अकाउंटिंग है, जिसमें भी थ्योरी पूछी जा रही है, ठीक है, जिसमें आपको लिखना पड़ेगा, हिस्ट्री हो गया आपका, एजुकेशन हो गया, तो इनमें कितनी सीट्स भरनी चाहिए और आंसर में क्या-क्या ऐसी चीज़ें फॉलो करनी चाहिए जिससे एग्जामिनर भी हैप्पी हो जाए और आपका कम समय में सीट्स आपकी पूरी भर जाए। तो मैं आज आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करूँगा। देखिए, पहली चीज़, जब भी आप आंसर लिखें तो दो ही पेन का यूज करें, ब्लैक और ब्लू। ब्लैक से आप मेन हेडिंग डालें, ब्लू से आंसर लिखना स्टार्ट करें। जब भी आप शुरू करेंगे तो कोशिश कीजिएगा जो आपका आंसर होगा वो तीन से चार पेजेस का होना चाहिए, मिनिमम। मिनिमम की मैं बात कर रहा हूँ, मैक्सिमम आप उसको छः पेज तक खींच सकते हो अगर आपके पास टाइम है, अगर आप लिखने की स्पीड आपकी अच्छी है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ ये आपका स्कूल नहीं है जो यहाँ पे तीन चार लाइनें लिख के आपको नंबर मिल जाएंगे। यहाँ जब आप चार से पाँच पेज जब भरोगे तब जाके आपको उतने नंबर मिलेंगे जि-, जितने उन्होंने मांग रखे। उससे मान लीजिए जैसे बीस नंबर का क्वेश्चन आया तो तब जाके आपको बारह तेरह चौदह ऐसे नंबर मिलेंगे जब आप तीन से चार पेज भरोगे। तो लिखने की प्रैक्टिस आप स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है, ताकि एग्ज़ाम के टाइम पे ऐसा ना हो एकदम आप लिखने बैठो और आपके हाथ ही काम ना करें, ठीक है। अब देखिए, अब आंसर जो हो रहेगा, आप सीट्स के लिए मैं पहले बता दूं, एक सीट जो होती है, एक पेज जो होता है आगे पीछे मिला के दो पेज, एक पेज आगे पीछे मिला के दो पेज, यानी टोटल चार पेज में आपको करना है अगर थ्योरी का एग्ज़ाम है आपका। और कोशिश ये करना कि अगर टाइम बचता है तो पाँच से छः पेज खींच देना। अब जब मान लीजिए जो पॉलिटिकल साइंस वाले स्टूडेंट है, पहला दूसरा क्वेश्चन चार से पाँच पेज कीजिए, तीसरा क्वेश्चन तीन से चार कर लीजिए, लास्ट वाला तीन लीजिए। मतलब आपको ऐसे करना है जो सीट्स आपकी थोड़ी सी ऐसे लगे कि हाँ आपने कुछ किया है, बिल्कुल खाली छोड़ के नहीं आनी है, ठीक है। तो चार पेज काफ़ी है, पास हो जाओगे आप आराम से। और अगर आपके पास लिखने का अगर स्किल है, क्योंकि लिखना भी एक स्किल होती है, तो आप आराम से लिख सकते हो। अब सबसे बड़ी बात, क्या राइटिंग का इसमें मैटर पड़ता है? मैं कहूँगा नहीं। अब देखिए कई ऐसे स्टूडेंट हैं जो डॉक्टर की राइटिंग लिख के आते हैं, मतलब जो खिचड़ी खिचड़ी पका देते हैं, वो भी पास होते हैं। मैं आपको अपनी बात बता रहा हूँ, मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। जब मैंने ग्रेजुएशन का फर्स्ट ईयर का पेपर दिया था तो मेरे मैं जल्दीबाजी तो होती है एग्ज़ाम में, तो इतनी तेज़ मैंने लिखा था कि आप विश्वास नहीं करोगे, एक पेज दो पेज तो ऐसे हो गए थे जैसे समझ ही ना आए कोई एग्ज़ामिनर को। एग्ज़ामिनर को समझ में सब आता है, ठीक है। जब आप डॉक्टर का जो पढ़ा हुआ जो पर्चा जो होता है, जब आप मेडिकल पे जाते हो, स्टोर पे जाते हो कुछ लेने, तो वो समझ जाते हो, तो एग्जामिनर का काम है राइटिंग में। राइटिंग के कोई नंबर नहीं मिलते इसके अंदर, आपको आंसर के ही नंबर मिलेंगे जो उसने पूछा, ठीक है। अब जब भी आप क्वेश्चन स्टार्ट करोगे, याद रखिए, जैसे मान लीजिए जैसे एक क्वेश्चन रख दिया कि पॉलिटिकल, जैसे राजनीति क्या है, मैं एक सब उदाहरण के लिए बता रहा हूँ, जैसे कुछ भी हो सकता है, परिभाषा पूछी किसी ने, पहले आप उसकी परिभाषा बताओगे, फिर उसकी प्रकृति बताओगे, फिर उसके बारे में बताओगे कि किस किस ने उसके बारे में क्या क्या बताया, जैसे थिंकर के बारे में मान लीजिए किस किस ने उसके बारे में क्या क्या विशेषता बताई, उसके बाद उसका महत्व बताओगे, उसके बाद उसकी व्याख्या करोगे अपने शब्दों में, देन उसके बाद उसका निष्कर्ष लिखोगे। अगर आलोचना के लिए अगर आपका टाइम है तो दो तीन लाइन आलोचना भी कर सकते हो, ठीक है। ऐसी अगर मैं बात करूँ एजुकेशन की, तो एजुकेशन में बहुत लिखना पड़ता है। एजुकेशन एक ऐसा पेपर है जिसके अंदर आपको पॉइंट वाइज तो लिखना ही पड़ेगा। देखिए अब सबसे बड़ा सवाल, सर पॉइंट वाइज लिखें या पैराग्राफ वाइज? देखिए पॉइंट वाइज बना के पैराग्राफ वाइज लिखे, मतलब कि पॉइंट बनाएं और जो आंसर आप लिखोगे पैरा ही होने चाहिए। मतलब मान लीजिए जैसे आपने हेडिंग डाली, मान लीजिए जैसे परि परिभाषा परिभाषा एक हेडिंग हो गई ब्लैक पेन से, फिर आपको उसे ब्लू पेन से लिखोगे लिखोगे लिखोगे, लाइन छोड़ छोड़ के लिखोगे, दो पेज में आपने उसकी परिभाषा बताई, तीसरे पेज में उसका मैच बताया, उसके बारे में बताया आपने थोड़ा सा और उसके बारे में ये बताया कि किस किस ने क्या बोला, हेडिंग डाल के, ठीक है, निम्नलिखित ने इस, इसके बारे में ये चीज़ बताई। उसके बाद फिर आपने शब्दों में थोड़ा सा बता दी, फिर निष्कर्ष हेडिंग डाल के उसके बारे में निष्कर्ष लिख दीजिए। तो ये ऐसे आपका क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट हो जाता है। अब जो इंग्लिश का पेपर जो होता है, इंग्लिश में कोई पेजेस का कोई इशू नहीं है, सिर्फ ध्यान रखना जो इंग्लिश में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना, वो हर एक क्वेश्चन का अपना एक वर्ड लिमिट होता है। मान लीजिए अगर वो इंग्लिश के पेपर में हर एक क्वेश्चन का वो पूछ लेगा वर्ड लिमिट कि आपको 50 से 60 वर्ड में ही इसका उत्तर देना है, तो वो वर्ड लिमिट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। बाकी अगर मैं बात करूँ थ्योरी के एग्जाम की, तो 500 वर्ड आपको टोटल लिखने ही लिखने हैं थ्योरी के एग्जाम में। अगर आप एक आंसर कर रहे हो तो 500 वर्ड का एक आंसर होना चाहिए एक क्वेश्चन का। अगर आप थ्योरी में हो, जैसे पॉलिटिकल हो गया, हिस्ट्री हो गया, ठीक है, 500 वर्ड। अगर आप कोई टिप्पणी लिख रहे हो, मान लीजिए नोट आ जाते हैं कि मान लीजिए चार निम्नलिखित टिप्पणी, जैसे चार टॉपिक में से दो पर टिप्पणी कीजिए, तो एक टिप्पणी 200 वर्ड की होनी चाहिए, 200 शब्दों की, ठीक है। तो और कुछ और हिंट बताया था। अब जो कॉमर्स वाले स्टूडेंट है वो तो कैलकुलेशन ही करेंगे, जाहिर सी बात है। तो जो कैलकुलेशन वाला हिस्सा होता है उसमें तो आप एक पेज लिखिए, दो पेज लिखिए, वो आपके ऊपर है। कैलकुलेशन आप कितनी बड़ी कर सकते हो वो आपके ऊपर है, क्योंकि देखिए आंसर डायरेक्ट लिखना अलग चीज़ है, क्योंकि एमसीक्यू नहीं है, आपको सॉल्व करके दिखाना पड़ेगा कि आपने सॉल्व कैसे किया है, उसी के नंबर मिलते हैं। बाकी थ्योरी में आप ऐसे फॉलो कीजिए। और हाँ, जितना आप पॉइंट वाइज बना के पैराग्राफ में लिखोगे उतना आपके लिए बेनिफिट रहेगा। मैं विश्वास से बता रहा हूँ, आपके प्रोग्राम में जो मैक्सिमम जो नंबर आते हैं वो 60 से 65 भी चले जाएंगे आराम से, अगर आप अच्छे से लिखोगे आंसर। एग्जामिनर को ऐसा लगना चाहिए कि हाँ ये पढ़ के आया है, ठीक है। अगर आप पैराग्राफ लिखने के आदी हो तो कोशिश कीजिए हेडिंग जरूर डालिए, मेन मेन पॉइंट को हाईलाइट कीजिए ब्लैक पेन से कि ये डेट हो गया, कोई डेट हो गई, कुछ भी हो गया, ठीक है। और बाकी एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, टाइम का बहुत ज़रूरी है। टाइम आप क्लासरूम में बैठोगे तो पूछोगे कि सर टाइम कितना हुआ, तो नहीं, पूछना नहीं है। आप एक क्लासिकल वॉच खरीद लीजिए, जो कांटे वाली जो घड़ी होती है वो खरीद लीजिए, उसको पहन के जाइए। टाइम स्टार्ट करने से पहले 5 मिनट दीजिए पे, क्वेश्चन पेपर पढ़ने को, समझिए उसे, देन उसके बाद स्टार्ट कीजिए। अपनी डिटेल डालिए पहले, जो भी आपको आंसर शीट मिलेगी, देन उसके बाद अपना आंसर स्टार्ट कीजिए। मैं भी ऐसे ही करता हूँ, जब भी मैं एग्जाम देने पहले जाता था ग्रेजुएशन में, तो मैं भी ऐसे ही करता था, ठीक है। तो वॉच अपने पास रखिए, पेन वगैरह अपने पास रखिए, मांगने की ज़रूरत ना पड़े। कहने कई स्टूडेंट को देखा एक दो पेन अपनी जेब में ले जाते हैं, फिर वो वहाँ कुछ हो जाता तो मांगते, तो वो, वो कोई देने वाला नहीं होता। अगर मिल जाता तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो आपको बैठे ही रहना पड़ेगा, ठीक है। और एक चीज़ और बता दूँ, जो ऑनर्स वाले स्टूडेंट है आपके लिए भी यही है, ऑनर्स में भी थ्योरी आती है, इंग्लिश के लिए कोई थ्योरी नहीं है, सब हर क्वेश्चन की वर्ड लिमिट होती है, जैसे पैराग्राफ हो गया, ऐसे हो गया, एप्लीकेशन हो गया, एप्लीकेशन का क्या ही वर्ड लिमिट है, ठीक है। तो बाकी इंग्लिश के लिए मैंने बता ही दिया, पोएम वगैरह सबकी वर्ड लिमिट होगी। वैसे तो इंग्लिश में पैसेज वगैरह ज़्यादा आते हैं, ठीक है। और अब सबसे बड़ी बात क्या, English Hindi medium, English medium वाले हिंदी में लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हो। आपका काम है पेपर करके आना, ठीक है, आराम से पेपर करना, कोई जल्दीबाजी नहीं है। तीन घंटे के अंदर आपको चार से पाँच क्वेश्चन करने हैं, चार क्वेश्चन तो मिलने ही मिलने हैं, आठ में से चार करने ही करने हैं। ऑप्शनल ज़्यादा रहेंगे, पहला नहीं आया दूसरा कर लेना, दूसरा नहीं आया तीसरा कर लेना, तीसरा नहीं आया चौथा कर लेना, ठीक है। कोशिश करना तीन से चार पेज तो ज़रूर कवर अप करो। दो क्वेश्चन चार से पाँच पेज लिखो, फिर तीसरा क्वेश्चन दो से तीन पेज, लास्ट वाला क्वेश्चन दो से तीन पेज, क्योंकि इससे तीन घंटे में आपको करना है। अगर आप पाँच पाँच पेज लिखोगे तो मुझे लगता है कि ना एक क्वेश्चन छूट जाएगा। क्वेश्चन कोई भी छोड़ के नहीं आएगा, सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं, ठीक है। आगे पीछे मिला के दो पेज होते हैं, एक पेज नहीं बोला फिर तो आप तो लिख ही नहीं पाओगे, बहुत लंबा टाइम हो जाएगा। अगर आप लिखना आपको आता है अच्छे से, स्पीड आपकी है, तो आगे पीछे मिला के एक पेज ही आप लिख सकते हो, तो वह चार पेज नहीं आठ पेज का आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि एक पेज में page number one page number two आगे पीछे होता है ना, तो ऐसी काउंटिंग होती है हमारी, ठीक है। बाकी राइटिंग का कोई मैटर नहीं है, लिखना तेज, प्रॉपर करना आंसर, जो पूछा हो उससे ज़्यादा कुछ मत बताना। और हाँ, जब भी आंसर आप लिखो तो उसमें देखना कि आंसर में पूछा क्या गया है, क्या वो पूछा वही आप बता रहे हो नहीं बता रहे। और रही बात चेकिंग की, तो ये जो आपकी सीट चेक होगी वो रेगुलर के साथ ही चेक होगी, तो इसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है कि सोल वालों को नंबर कम मिलेंगे, ठीक है। एनुअल मोड पे ऐसा हुआ करता था, बट अब नहीं होता ऐसा, ठीक है। छोटी सी वीडियो थी, इसके अलावा कोई और आपको जानकारी चाहिए हो तो वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताऊँगा। Thank you so much.